आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल ORAON TV JH में। आज की क्लास में हम सेंटेंसेस ऑफ ऑर्डर यानी कि आज्ञा के वाक्य करने वाले हैं। ये सेंटेंसेस छोटे-छोटे हैं लेकिन कंप्लीट मीनिंग को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि सीधे जाओ, यहाँ रुको, यहाँ मत रुको, ऊपर आओ, नीचे आओ, इस टाइप के जो हम सेंटेंस यूज़ करते हैं ऑर्डर वाले, आज हम उसे कुड़ुख में देखने वाले हैं कि उन्हें हम कुड़ुख में क्या कहते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। पहला सेंटेंस है ऊपर जाओ। अगर आपको किसी को ऑर्डर देना है कि ऊपर जाओ तो इसे कुड़ुख में कहेंगे मइयाँ कला। मइयाँ कला, ये मेल के लिए है। अगर फीमेल को कहना है तो मइयाँ कलय बोलेंगे, मइयाँ कलय। नेक्स्ट है नीचे जाओ। नीचे जाओ को कुड़ुख में कहेंगे किया कला, किया कला। नीचे को कुड़ुख में किया कहते हैं। अगर किसी फीमेल से कहना है तो किया कलय, मेल के लिए किया कला और फीमेल के लिए किया कलय, ठीक है। नेक्स्ट है उतर जाओ। उतर जाओ को कुड़ुख में कहते हैं इत्ता कला, इत्ता कला। जैसे कि आप किसी पेड़ में चढ़ गए हैं, अगर आपको कोई उतरने के लिए कह रहा है तो उसे कहना होगा इत्ता कला। इत्ता कला मेल के लिए है और इत्ता कलय फीमेल के लिए है, ठीक है। इत्ता कलय फीमेल्स के लिए और मेल के लिए इत्ता कला। नेक्स्ट सेंटेंस है चले जाओ। अगर आप किसी मेल से कह रहे हैं तो कहना होगा आपको चैल कला, चैल कला। अगर किसी फीमेल से कह रहे हैं तो कहना होगा चैल कलय, चैल कलय, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है मत जाओ। अगर आप किसी मेल से कह रहे हैं तो आपको कहना होगा अम्बा कला, अम्बा कला। अगर आप किसी फीमेल से कह रहे हैं तो कहना होगा अम्बे कलय, अम्बे कलय, ठीक है। याद रखिएगा, मेल को कहेंगे अम्बा कला और फीमेल को कहेंगे अम्बे कलय, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है सीधे जाओ। सीधे जाओ अगर किसी मेल से कह रहे हैं तो कहना होगा सोझेम कला, सोझेम कला। और अगर किसी फीमेल को कहना है तो सोझेम कलय, सोझेम कलय, ठीक है। ऊपर के सभी सेंटेंस में आपने ये चीज़ नोटिस किया है कि मेल के लिए हम कला वर्ड यूज़ कर रहे हैं, कला, और फीमेल्स के लिए कलय। तो जहाँ पर भी ये जाओ वर्ड आता है और अगर मेल के लिए यूज़ करना है तो कला यूज़ करेंगे और फीमेल्स के लिए कलय, तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट सेंटेंस है पास आओ। अगर किसी मेल से कह रहे हैं तो कहेंगे हेद्दे बरा, हेद्दे बरा। अगर किसी फीमेल से कह रहे हैं तो कहेंगे हेद्दे बरय, हेद्दे बरय। पास को कुड़ुख में हेद्दे बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है इधर आओ। अगर किसी मेल से कह रहे हैं तो कहेंगे इतरा बरा, इतरा बरा। या फिर कुछ एरिया में इसे इजगो बरा भी बोला जाता है, इजगो। इतरा को इजगो भी बोला जाता है। अगर किसी फीमेल से कहना है तो कहेंगे इतरा बराय, इतरा बराय या फिर इजगो बराय। तो दोनों ही ठीक है, आप इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इन दोनों सेंटेंस में आओ वर्ड यूज़ हुआ है, तो मेल के लिए बरा और फीमेल्स के लिए बराय। याद रखिएगा, मेल के लिए बरा और फीमेल्स के लिए बराय, ठीक है। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है इसे मत तोड़ो, इसे मत तोड़ो। इसे कुड़ुख में कहेंगे इदिन अम्बा एसआ, इदिन अम्बा एसआ। अगर किसी मेल से कह रहे तो। अगर किसी फीमेल से कह रहे हैं तो इदिन अम्बा एसऐ, इदिन अम्बा एसऐ। इसे को कुड़ुख में इदिन कहा जाता है और मत को कुड़ुख में अम्बा कहा जाता है और तोड़ना को कुड़ुख में एसना बोला जाता है, एसना, ठीक है। लेकिन टेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर एसआ वर्ड यूज़ हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है सुनो। इसे कुड़ुख में कहेंगे मेना। मेना मेल के लिए और मेनय फीमेल के लिए। कई बार हम ये वर्ड यूज़ करते हैं, जैसे कि सुनो तो हम ऐसा कहते हैं ना, तो अब से आप कुड़ुख में बोलेंगे मेना तो मेल के लिए और फीमेल के लिए मेनय तो, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है यह लो। यह लो को कुड़ुख में कहेंगे इदिन ओंदा, इदिन ओंदा, अगर मेल से कह रहे तो। अगर किसी फीमेल से कहना है तो इदिन ओंदा है, इदिन ओंदा है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ ठहरो या फिर यहाँ रुको। इसे कुड़ुख में कहेंगे इसन इजआ, इसन इजआ, अगर किसी मेल को कह रहे हैं तो। अगर किसी फीमेल से कहना है तो इसन इजऐ, इसन इजऐ। यहाँ को कुड़ुख में इसन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इधर देखो। इसे कुड़ुख में कहेंगे इतरा एरा, अगर किसी मेल से कह रहे हैं तो। इधर को तो कुड़ुख में इतरा बोलते हैं और देखना को कुड़ुख में एरना बोलते हैं, ठीक है। तो अगर मेल से कह रहे हैं तो इतरा एरा और अगर फीमेल से कह रहे हैं तो इतरा एरा है, इतरा एरा है, ठीक है। नेक्स्ट है रुको। मेल के लिए इजआ और फीमेल के लिए इजऐ। कई बार हम ये वर्ड यूज़ करते हैं, जैसे कि यहाँ रुको। अगर आप किसी मेल से कह रहे हैं तो कहेंगे इसन इजआ और अगर आप फीमेल से कह रहे हैं तो कहेंगे इसन इजऐ। आप यूज़ करेंगे अपने सेंटेंस में, ठीक है। नेक्स्ट है बोलो।
इसे कुड़ुख में कहते हैं बआ, अगर किसी मेल से कह रहे हैं तो, और अगर किसी फीमेल के लिए कह रहे हैं तो कहेंगे बअ। एक और वर्ड होता है बताना। बताना को कुड़ुख में तिंगना बोलते हैं, तिंगना। अगर किसी मेल से कह रहे हैं बताओ तो कहेंगे तिंगा, और अगर किसी फीमेल से कह रहे हैं तो कहेंगे तिंगै। तो याद रखिएगा कि बोलो को कुड़ुख में बआ बोलते हैं मेल के लिए और बअ बोलते हैं फीमेल के लिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो, आपके लिए ये हेल्पफुल हो और आप इससे कुछ नया सीखे होंगे। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। अगर किसी तरीके की कोई सजेशन है या फिर कोई डाउट है तो कमेंट करके हमसे पूछिएगा, मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बता दूँगी। तो आज की क्लास में बस इतना ही। Thank you.